हेलो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग। तो आज मैं ना वैलेंटाइन डे स्पेशल ये makeup look लेके आई हूँ। अभी वैलेंटाइन डे में ना बहुत ज़्यादा दिन बाकी नहीं है और आजकल के जो ना makeup ट्रेंड चल रहे हैं, जो आपने इंस्टा पे, टिकटॉक पे या यूट्यूब रील्स पे भी अगर देखे होंगे ना, तो वो makeup look ना बहुत ही मतलब ऑसम लगते हैं। वो क्यों लगते हैं ना, वो हम ये वीडियो में सीखेंगे। उसके ही साथ साथ ना जो ब्राइडल makeup ट्रेंड चल रहा है ना, उस makeup का इसमें मैंने कुछ कुछ यूज़ किया है। हमारा ब्राइडल makeup नहीं है तो वो उतना मतलब डेस्परेट जाके हम makeup नहीं करने वाले हैं, लेकिन जो आजकल के लेटेस्ट makeup ट्रेंड चल रहे हैं ना, आप देख सकते हो उसके अराउंड का है। लेकिन मुझे ना पर्सनली न्यूड लिपस्टिक्स नहीं पसंद है, तो मैंने थोड़ा चमकीला किया है। अगर आप इसमें इस makeup look में ना जो लिपस्टिक है उसको पिंक छोड़ के न्यूड कर दो ना, तो वो लेटेस्ट ट्रेंड बन जाएगा जो आप makeup look का चल रहा है। तो चलिए अपने वैलेंटाइन डे पे ना ये makeup करके ज़रूर जाना, डेफिनेटली आपके जो बॉयफ्रेंड है, हस्बैंड है, बहुत ही खुश हो जाने वाले हैं आपको देख के। तो चलिए देखते हैं ये makeup वीडियो कैसे बनाया हुआ है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले हमारी स्किन को प्रिपेयर करना होगा और जो जो चीज़ें मैंने यहाँ पे यूज़ की है ना, उसका पहले फ़ोटो डाल दिया है, तो आपको पता चले कि एग्जैक्टली वो कौन सी प्रोडक्ट है, ना कि सिर्फ मैंने बोल के बताया है। और एज वेल एज नीचे लिंक भी है। तो यहाँ पे मैंने उसके बाद लगा दिया है प्राइमर। makeup करते समय ना बहुत ध्यान रखना कि प्राइमर और जो हमारा स्किन केयर है वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट करता है आपके makeup पे। तो वो हमने प्रिपेयर कर लिया है। उसके बाद हम लेंगे फाउंडेशन इल मिकेजिया का और उसे हम फाउंडेशन ब्रश से पहले हमारी स्किन में एकदम मैट कर देंगे। यहाँ पे देख रहे हो मैं कुछ बोल रही हूँ पीछे भी, क्योंकि ये एक अलग वीडियो का शूट चल रहा था और इसमें से मैंने ये makeup वीडियो को चुरा लिया है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा था। मैंने सोचा क्यों नहीं, इसको तो डेफिनेटली आपके साथ शेयर करना ही पड़ेगा। तो उसके लिए मैंने इस वीडियो को थोड़ा सा एडिटिंग में आ, किया हुआ है। तो यहाँ पे जो फाउंडेशन है ना, उसका जो इल मिकेजिया ब्रांड है उसका प्रोडक्ट रिव्यू आ रहा है, मस्ट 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 उसे वॉच करना। अगर आपको आपकी स्किन का परफेक्ट फाउंडेशन नहीं मिल रहा है ना, तो ये वीडियो देख के ना आपको हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ कि आपको आपकी स्किन का परफेक्ट फाउंडेशन मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखा ना आपने, मैंने पहले makeup को makeup ब्रश से लगाया, फाउंडेशन को सॉरी, और फिर उसको मैंने वेट स्पंज से पूरा कर दिया एकदम फिक्स, ताकि जो स्किन में जो हमारी ऊपर ऊपर का जो वो लेयर दिखता है ना केकी वाला, वो ना दिखे। उसके बाद हमारे जो हाईलाइट पॉइंट्स है ना, वहां पे हम लोग लगाएंगे कंसीलर। कंसीलर देख रहे हो बहुत ही लाइट शेड है, इसलिए मैंने बहुत ही कम लगाया है। अगर आपको ना पूरा मतलब एकदम उभर के makeup करना है, जैसे कि हमने बोला ब्राइडल makeup जो होता है लेटेस्ट ट्रेंड वाला, उसमें ना हमें बहुत ही फुल भर के जो हाईलाइट वाले है ना उसमें कंसीलर लगाना है, लेकिन रेगुलर में नहीं लगाना है। और फिर मैं ले रही हूँ कॉम्पैक्ट।
कॉम्पैक्ट में ना मैं ले रही हूँ मैक्स स्टूडियो का स्टूडियो फिक्स, जो कि मेरा शेड नंबर है एन सी फोर्टी, और ये कॉम्पैक्ट कम फाउंडेशन का काम करता है। अगर आपको डेली बेसिस में ना कुछ ऐसा चाहिए कि आपकी स्किन एकदम से फिनिशिंग जैसी लगे, नो makeup makeup look लगे, तो डेफिनेटली, अ, आप इसे ट्राई कर सकते हो। और उसे भी मैं ब्यूटी ब्लेंडर से ही लगाऊंगी ताकि हमारी जो स्किन में ना हमारा जो फाउंडेशन बेस है वो एकदम से सेट हो जाए। और ये जो हमारी पैलेट है ना वो हमारी डेफिनेटली मास्टर पैलेट ही है, क्योंकि ये मास्टर पैलेट ना इसको हम सारी जगह पे यूज़ करेंगे। कैसे वो आगे वीडियो में आप देखो। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले मेरा जो चीक, अ, कॉन्टोरिंग है वो शुरू किया है। सबसे पहले मैं नीचे चीक पे कर दूंगी, क्योंकि ना भाई साहब डबल चिन बहुत बढ़ चुकी है यहाँ पे आके, क्योंकि यहाँ पे आके बहुत चीज़ें चीज़ें खाना खाया है इसकी वजह से, वो तो हो जाएगी, चलता रहता है लाइफ में। तो चलो ये हो गया हमारा कॉन्टोरिंग। तो हम डेफिनेटली कॉन्टोर से उसे छुपा देंगे ताकि वो खूबसूरत से एकदम शेप कटिंग वाली चिन दिखे। और यहाँ पे देखो चिन को मैंने कट करने के बाद ना मैं जो हमारी चीक है वहां पे करूंगी, उसको कैसे लेना है ना वो आप देखो। सब सो जो करामत है ना वो इसकी है, कॉन्टोरिंग की और ब्लश की। तो जो लिप की पॉइंट है उससे ईयर का फर्स्ट पॉइंट लेके आप करो, और उसी के साथ साथ ना तो ब्लेंडिंग जब भी करो तब ऊपर की साइड करना, कभी भी नीचे की साइड मत करना ब्लेंडिंग, वो ब्लेंडिंग अच्छी नहीं लगेगी। जितना ब्लेंड करोगे ना आप अपना makeup उतना ही ज़्यादा अच्छा और ब्यूटीफुल लगेगा। makeup करने में लड़के बोलते हैं कि लड़कियां पाँच पाँच घंटे लेती है ब्राइडल makeup करने में, भाई साहब उसमें कितनी ब्लेंडिंग करनी पड़ती है ये उनको कौन समझाए। तो आप तो ये बात डेफिनेटली समझते हो, तो ये चीज़ ना बड़ी ही ध्यान रखना अपने makeup जब भी करते हो तो कि ब्लेंडिंग ना एकदम मस्त तरीके से करना, तो आपका जो makeup लुक है ना वो एकदम से सारे में टक्कर लगाएगा। और यहाँ पे देखो मैंने नोज कॉन्टोरिंग की है, उसमें क्या करामत है वो देखो। मैंने एक तो आई शेडो का ब्रश लिया हुआ है क्योंकि उससे ना बहुत ही बढ़िया ब्लेंड होता है। तो यहाँ पे परफेक्टली वही जगह पे लगाओ कि जहाँ से हमारा जो नोज की टिप है ना वो पूरी छूट जाए। नोज की टिप को छोड़ के जो जितना भी एरिया दिख रहा है ना आपको, उस पे आप कॉन्टोरिंग करो तो उससे ना नोज कॉन्टोरिंग बहुत ही बढ़िया होगी। और उसके बाद सेम पैलेट को ही मैं अपनी आई शेडो को कट क्रीज की जैसे यूज़ करूंगी। यहाँ पे हम ज़्यादा makeup नहीं कर रहे हैं, mild Valentine day makeup look कर रहे हैं, जो कि आप नॉर्मली भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने अपनी आईज को ना एकदम से ब्राउन शेड में जो हमारा कॉन्टोरिंग शेड है उसी से किया हुआ है, ताकि ना आपकी आईज थोड़ी सी ना डिफाइन लगे और थोड़ी सी बड़ी लगे। और यहाँ पे मैं ब्लश लूंगी, और भी देखो ब्लश को कैसे लगाना है। जो पहले पाउट बना के हम करते थे ना वो मत करो, उसके सिवाय का जहाँ पे हमने कॉन्टोर किया है वहां से आईज तक जो भी एरिया है ना उसको राउंड मोशन में कवर कर लो, मतलब कि आपका ब्लश ना एकदम परफेक्ट लगेगा। और ना मैं एकदम वो ब्लश गर्ल नहीं हूँ, मुझे इतना ब्लश ज़्यादा नहीं पसंद है, मैं कॉन्टोरिंग की फ़ैन हूँ।
तो आप ब्लश चाहे ना तो ज़्यादा लगाओ तो आपको लेटेस्ट ट्रेंड लुक जो है वो मिल जाएगा, लेकिन मुझे ब्लश इतना पिंकिश पिंकिश नहीं पसंद है तो मैं कम करती हूँ। बाकी पिंकिश पिंकिश करो ना तो कम्प्लीटली जो ब्राइडल लुक है ना वो आएगा। और एक बड़ी चीज़ थी, जो हमारी हाइब्रो पेंसिल है ना उसकी टिप को ना एकदम डिफाइन रखो, उसी के साथ साथ जब भी हम हाइब्रो को फील करते हैं ना सिर्फ और सिर्फ गैप फील करो, उसको पूरा घिस के ना ऐसे मतलब पूरी लाइंस बनाने की कोई नीड नहीं है। जहाँ पे स्पेस दिख रही है आपको सिर्फ और सिर्फ उसी को फील करो। और फील होने के बाद आपको ऐसा लग रहा है ना कि भाई हम हमारे मतलब स्ट्रोक बहुत ही ज़्यादा डिफाइन दिख रहे हैं, तो उसको ना ब्लेंडर के जो मर्जर है, हमारे आईब्रो का मर्जर होता है, उससे लेके अच्छे से मर्ज कर दो। और यहाँ पे सेम आईलाइनर है इल मिकेजिया की, जिसका प्रोडक्ट रिव्यू आने वाला है बहुत ही जल्द। ये ना जो आईलाइनर है बहुत ही मतलब कमाल की है, इसे ज़रूर से वन ट्राई तो देना ही देना। और इसको, इस क्लिप को मैंने इसलिए बड़ा रखा है ना क्योंकि मुझे बताना था कि जो makeup के आर्टिस्ट होते हैं ना उनको भी बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है आईलाइनर करने में। तो don't think कि हमारे आईलाइनर सही नहीं होती है, आप कहीं भी कर दो मज़े की ही होगी। आईलाइनर जो भी कर, यूज़ कर रहे हो वो कर दो। तो यहाँ पे देखो मैं वाइट पेंसिल ले रही हूँ, काजल पेंसिल, क्योंकि अच्छा दिखाने के लिए नहीं, मेरी आंखें ऑलरेडी छोटी-छोटी है और मुझे ना एकदम से बोल्ड लाइनर पसंद है, तो मैं बोल्ड लाइनर करती हूँ ना तो मेरी आंखें दिखती ही नहीं है। तो एक और ये ट्रिक है आपके makeup को बहुत ही डिफाइन लगाने की, कि आप वाइट जो काजल पेंसिल है उससे नीचे आपकी जो वाटर लाइन है उस पर यूज़ कर लो, बहुत ही बढ़िया makeup दिखने वाला है। उसके बाद मस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग मस्करा, इसे कभी भी स्किप मत करना। अगर मैं मेरी बात करूँ ना तो मुझे मस्करा करना कभी भी नहीं पसंद है, क्योंकि मुझे ये लगता है कि जब मैं मस्करा करती हूँ ना तो मेरी जो लैशेस है वो गिरती है। लेकिन जब मैंने एक्सटेंशन करवाया था बीच में, आई लैशेस एक्सटेंशन, आपको वो फोटो कहीं भी नहीं दिखेगी क्योंकि मुझे इतना नहीं पसंद आया था। तो वो, जब वो मैंने करवाया था ना तो उस तब मुझे पता चला कि भाई साहब मेरी खुद की जो लैशेज है ना वो बहुत ही ब्यूटीफुल है और हमें किसी की ज़रूरत नहीं है। और अगर चाहिए भी ना तो फेक लगा लो, कभी भी आई एक्सटेंशन मत करवाओ। अगर चाहिए तो मैं उसका सेपरेट वीडियो बनाऊंगी। यहाँ पे मैंने ये पैलेट को फिर से दिखाया क्योंकि इसको अभी हम लेंगे हाइलाइटर। अभी ये जो करामत है इसकी है makeup में, ये देखो यहाँ पे मैंने हाइलाइटर लगाया है बहुत ही भर भर के, बहुत ही भर भर के, मतलब ये नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ हाइलाइटर दिखे, लेकिन हाइलाइटर जो है वो उभर के दिखना चाहिए। उसको ब्लेंड करो आप अच्छे से स्किन में ब्लेंड करो।
तो यहाँ पे मैं चीक पे लगाऊंगी। चीक पे आपको आंखों के नज़दीक कहीं भी नहीं लगाना है, वो ज़रा भी अच्छा नहीं दिखता है। मस्ट चेक करो कि पहले ब्रॉन्जर आए, फिर ब्लश आए और फिर हाइलाइटर आए, वो एक सीक्वेंस में रहेगा ना तब भी आपका makeup बहुत ही सुंदर लगेगा। और यहाँ पे देखो मैं दूसरी जगहों पे भी लगा रही हूँ हाइलाइटर, क्योंकि उससे ना आपका makeup लुक जो है ना वो एकदम से डिफाइन लगता है, एकदम से ब्यूटीफुल लगता है। और अभी ट्रेंड में जो makeup लुक चल रहा है ना उसमें भाई साहब तीन ही चीज़ वो लोग भर भर के करते हैं, जो कॉन्टोर है वो, ब्लश और हाइलाइटर। अगर ये चीज़ों का ना आपका परफेक्टली ब्लेंड बैठ चुका है एक थीम में, कहाँ पे लगाना है कहाँ पे नहीं, मतलब कि आप एक परफेक्ट makeup आर्टिस्ट हो ये बोल सकते हो, इसमें कोई शक नहीं है। आप कुछ भी सोचो मत, इसको सिर्फ परफेक्ट करो, बाकी सब कुछ अपने आप हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो एक और चीज़ है जो कि उंगली पे मैं लेके ना मेरी जो what eyes है उसके आगे के जो टिप है ना वहां पे लगाऊंगी, इससे ना makeup का एकदम से लुक चेंज हो जाने वाला है। ज़रूर से ट्राई करना, अगर ट्राई कर रहे हो ना तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताना। और यहाँ पे मैं ना ये जो लिपस्टिक ले रही हूँ ना एन वाई एक्स की, बहुत सुपर है, इसको ज़रूर से आप परचेज करना। और इसको जो डिफाइन कलर है ना, इसमें जो कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया। डेफिनेटली मैं इस पे एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी कि टॉप फाइव इंडियन लिपस्टिक अगर इंडियन शेड पे जाते हो ना वो कौन सी है, तो आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, वो वीडियो देख लो और ख़रीद के आ जाओ, आपका काम सॉर्टेड हो गया। किसी भी चीज़ पे ना वो लिपस्टिक चल जाएगी, चाहे आप वेस्टर्न पहनो, इंडियन पहनो या कोई और ड्रेस पहनो। तो यहाँ पे ना देखो लिपस्टिक हो गई, हमारा makeup डन हो गया। लग रहा है ना इंडियन ट्रेंड, जो अभी ब्राइडल ट्रेंड चल रहा है उसके हिसाब से, अगर लग रहा है ना तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताना, और अगर नहीं भी लग रहा है ना तब भी कमेंट करके ज़रूर से बताना। आपकी एक कमेंट एक लाइक से ना मुझे मोटिवेशन मिलता है, और कुछ भी नहीं है इतना ज़्यादा कि हाँ मेरे कुछ सब्सक्राइबर बढ़ जाएंगे, ये बढ़ जाएंगे, मुझे बहुत पैसा मिल जाएगा, कुछ नहीं है ऐसा। बस आपके एक कमेंट और एक लाइक से मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो मस्ट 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 मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताओ कि ये makeup लुक आपको पसंद आया कि नहीं आया, और अगर इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट भी लाना है तो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर से सजेस्ट करना। तो कैसा लगा आपको वीडियो मुझे नीचे कमेंट करके प्लीज़ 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 ज़रूर बताना। यार इतनी रिक्वेस्ट कर रही हूँ, एक कमेंट तो कर ही सकते हो, एक लाइक तो कर ही सकते हो। तो चलिए ऐसे ही कुछ ब्यूटीफुल लुक के साथ हम लोग मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, see you and अरे रे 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 एक चीज़ तो रह ही गई, आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो किया है या नहीं किया है? अगर नहीं किया है ना तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम की लिंक है, ज़रूर से जाके फॉलो कर दो। Now bye bye, see you and take care.